ओम नमः शिवाय। प्रभु जी, आज बात करने वाले हैं घृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग एवं शनि सिंगनापुर के बारे में, जो कि महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में स्थित है। इस यात्रा को कब जाएँ, कैसे जाएँ, कहाँ ठहरें, क्या खाना खाएँ, समय कितना लगेगा, खर्चा कितना होगा एवं दर्शन कैसे करें और मंदिर का महात्म्य व इतिहास क्या है, इन सब के बारे में। तो आइए चलते हैं बिना देर किए हुए हम इस यात्रा को शुरू करते हैं। कृपया आप इस वीडियो को पूरा देखें एवं प्रणाम स्वीकार कीजिए अपने दोस्त शिवशंकर सिंह का। Shiva Yatra Darshan में आप सभी का स्वागत है। सर्वप्रथम यहाँ आने के लिए आपको अपने मार्ग का चयन करना होता है। यदि आप हवाई मार्ग से आ रहे हैं तो आपको औरंगाबाद आना होगा। औरंगाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। यहाँ से घृष्णेश्वर महादेव की दूरी सिर्फ 30 किलोमीटर रह जाता है, जो कि वेरुल गांव में स्थित है। इसे बस या टैक्सी के द्वारा एक घंटे में तय किया जा सकता है। बस पचास रुपये चार्ज करते हैं, ऑटो वाला सत्तर रुपये। यदि आप टैक्सी रिजर्व करते हैं तो बारह सौ से पंद्रह सौ रुपये लेता है। यदि आप रेल से आना चाहते हैं तो आप अपने होम टाउन से सीधा औरंगाबाद आ जाइए। औरंगाबाद से ठीक तीस किलोमीटर दूरी है वेरुल गांव। आप बस, टैक्सी या ऑटो से पहुंच सकते हैं। यदि आपके यहाँ से औरंगाबाद का सीधी ट्रेन नहीं है तो आप मनमाड़ आ सकते हैं। मनमाड़ महाराष्ट्र का बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन है और करीब करीब भारतवर्ष के हर कोने से यहाँ ट्रेन आती है। तो मनमाड़ जंक्शन की दूरी वेरुल गांव से 120 किलोमीटर है, जिसे आप बस या टैक्सी से तीन चार घंटे में पूरा कर सकते हैं। और यदि आप बस से यात्रा करना चाहते हैं तो औरंगाबाद घृष्णेश्वर महादेव या पुणे, नासिक, शिरडी इत्यादि से सही तरीके से जुड़ा हुआ है। यहाँ से नियमित बस की सर्विस मिल जाती है आसानी से।
चलिए, जब आप औरंगाबाद पहुंच गए और जब आप वेरुल यानी घृष्णेश्वर महादेव पहुंच गए, अब आप कहाँ ठहरे? तो ठहरने के लिए सबसे उत्तम जगह है प्रभु जी ट्रस्ट का जनार्दन स्वामी आश्रम, जहां 300 से 700 रुपये में ठहरने के लिए एक सामान्य एवं उत्तम व्यवस्था हो जाती है। चूंकि वेरुल एक छोटा सा गांव है तो यहाँ अत्याधुनिक सुविधाएं उपलब्ध नहीं होती है। यदि आपको अत्याधुनिक सुविधाएं चाहिए तो आपको मेरा सलाह है कि औरंगाबाद में ही रुकना चाहिए। औरंगाबाद में वेरुल गांव के मुकाबले बहुत ज़्यादा सुविधा उपलब्ध है। यदि आप औरंगाबाद में रुकते हैं तो वहाँ होटल एक से दो हज़ार रुपये में मिल जाएगा। चलिए प्रभु जी, अब आपका रुकने का इंतजाम हो गया। अब आगे खाने की व्यवस्था करते हैं। आप वहाँ भोजन क्या कर सकते हैं? भोजन के लिए यदि आप वेरुल में रुकते हैं तो ट्रस्ट आश्रम में आपको नाश्ता, दिन का भोजन एवं रात्रि का भोजन निःशुल्क दिया जाता है। और यह समय है सुबह नाश्ते का सुबह आठ से नौ बजे, लंच का दोपहर एक बजे से दो बजकर तीस मिनट तक और रात्रि का भोजन संध्या सात बजे से रात्रि के आठ बजकर तीस मिनट तक। और यदि बात करें आप औरंगाबाद में रुकते हैं तो यहाँ आपके पसंद की होटल, रेस्टोरेंट हर चीज़ आसानी से मिल जाता है। चलिए, आप दिन भर की यात्रा से थक भी गए होंगे तो आप अपने अपने गेस्ट हाउस, होटल में आराम कीजिए। सुबह कैसे दर्शन करनी है प्रभु जी हम आपको बताएंगे। जब तक आपको नींद नहीं आ रहा, हम इस मंदिर के थोड़ी महात्म्य आपको बता देते हैं। Ghrishneshwar mahadev Maharashtra के औरंगाबाद जिले में स्थित है। इस मंदिर को घुष्मेश्वर महादेव भी कहा जाता है। माना जाता है किसी समय में एक शिव भक्तनी हुई है घुष्मा। इनकी भक्ति से प्रसन्न होकर महादेव ने यहीं पर उन्हें दर्शन दिया था और तब से भगवान शंकर जी वहीं पर निवास कर लोगों का कल्याण कर रहे हैं।
ये तो हो गया महात्म्य। अब मंदिर का थोड़ा इतिहास समझ लेते हैं। इन मंदिरों को मुगल साम्राज्य में औरंगजेब ने मंदिर को बहुत नुकसान पहुंचाया था, जिसकी भरपाई मराठाओं की सोलहवीं शताब्दी में इसका पुनर्निर्माण कर किया तथा 18वीं सदी में देवी अहल्याबाई होलकर ने इन मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। मंदिर का आज जो स्वरूप हम और आप देख रहे हैं, यह देवी अहल्याबाई होलकर के द्वारा जीर्णोद्धार किया गया है 18वीं शताब्दी में। बात मंदिर के शैली की किया जाए तो यह मंदिर की शैली द्रविड़ एवं नागर शैली में बना हुआ है। बहुत ही सुंदर है देखने में। चलिए प्रभु जी, अब आप सुबह जल्दी जल्दी उठिए, तैयार हो जाइए और कोशिश कीजिए कि आप अपने बैग होटल या गेस्ट हाउस में ही रख दें। यदि आप किसी कारणवश बैग अपने साथ ले आए हैं, फ़ोन भी अपने साथ ले आए हैं, तो अपने फ़ोन, बैग एवं जूते को लॉकर में जमा करवा दें। अब बात करते हैं दर्शन की। तो दर्शन प्रभु जी पूर्णतः मुक्त है। दर्शन के लिए कोई फी नहीं लिया जाता है। यदि आप दर्शन को जाते हैं और भोले बाबा को कुछ प्रसाद चढ़ाना चाहते हैं तो प्रसाद आपको बाहर दुकान में आसानी से मिल जाएगा, जिसे आप ले लीजिए और दर्शन के लिए अंदर हो जाइए। दर्शन में सर्वप्रथम आपको नंदी बाबा दर्शन होंगे, जहां आप अपनी अर्जी जरूर लगाइए। कहते हैं कि जब भोले बाबा को कुछ कहना हो, उनसे मांगना हो, तो पहले नंदी बाबा के कान में अपनी अर्जी लगा देते हैं। इससे आपकी अर्जी जल्दी स्वीकार हो जाती है। यदि आप मंदिर में गर्भगृह में जाना चाहते हैं तो यहाँ ड्रेस कोड लागू होता है। अतः पुरुष भक्तों को धोती पहनना चाहिए और कमर के ऊपर खुला रहना चाहिए, अर्थात धोती सिर्फ कमर के नीचे हो, ऊपर में बनियान और कुर्ता नहीं होना चाहिए। एवं महिलाओं के लिए साड़ी अनिवार्य है। अब गर्भगृह में आपके दर्शन बहुत अच्छे होते हैं। मंदिर परिसर में ही और भी मंदिर है। जनार्दन स्वामी का भी मंदिर भी है और छोटे-छोटे मंदिर हैं, उनका भी आप दर्शन कर लीजिए। इसके पास में ही 400 मीटर दूरी पर शिवालय कुंड स्थित है। यह वही जगह है जहां पर भक्त, शिव भक्त घुष्मा ने प्रतिदिन स्नान कर शिव जी को जल चढ़ाया था और प्रभु जी प्रसन्न होकर यहीं पर उनको दर्शन दिए थे। अतः आप यहाँ अवश्य जाएँ, हो सके तो स्नान भी करें, अन्यथा दर्शन को अवश्य जाइए। बहुत ही महत्वपूर्ण शिवालय कुंड है यह। अब आसपास क्या देखें? आसपास देखने के लिए प्रभु जी अजंता एवं एलोरा गुफा है, जो कि विश्व प्रसिद्ध है एवं विश्व विरासत भी है। इन्हें वर्ल्ड हेरिटेज द्वारा रेकमेंड किया गया है। यदि आप एलोरा गुफा जाते हैं तो यह सिर्फ एक किलोमीटर के दायरे में है, जहाँ आप आसानी से वॉक करके या ऑटो लेके जा सकते हैं, जिन्हें बौद्ध भिक्षुओं ने छठी शताब्दी से दसवीं शताब्दी के भीतर निर्माण किया था। यदि आप अजंता गुफा जाना चाहते हैं तो यह 100 किलोमीटर के दूरी पर है। अति सुंदर एवं यदि आप इतिहासों में या आप पौराणिक चीज देखना चाहते हैं, भारत को समझना चाहते हैं, तो अवश्य अजंता गुफा जाएँ। यह दोनों ही जगह देखने लायक है। तो प्रभु, इस प्रकार आपका एक दिन समाप्त हो जाता है। आप संध्या वापस आ जाइए। आप चाहें तो औरंगाबाद में रहें, ये आसानी होगा सुबह शनि सिंगनापुर निकलने के लिए। और यदि आप घृष्णेश्वर महादेव में भी रुकते हैं, यानी कि वेरुल गांव में, तो भी कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगा, सुबह सुबह आप जल्दी निकल सकते हैं। यदि आप औरंगाबाद में रुकते हैं तो यहाँ दौलताबाद का किला है, जो कि देखने लायक है, एवं संध्या समय औरंगाबाद भी आप लोकल घूम सकते हैं। सावधानी क्या बरतें? यदि आप ghrishneshwar mahadev, जो कि 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है और इनका स्थान ज्योतिर्लिंगों की श्रृंखला में 12वां नंबर आता है, और कहा जाता है कि यह महादेव बहुत ही आसानी से दर्शन देते हैं और ये मोक्ष प्राप्त करने वाला है। अतः हर सोमवार को एवं त्योहारों में यहाँ बहुत भीड़ होता है।
तो आप सोमवार को एवं त्योहार वाले दिन को यहाँ पर आने से बचें। बाकी के अन्य दिनों में आपके दर्शन आधे घंटे में हो जाएंगे। प्रभु जी, मंदिर के दर्शन का समय सुबह छह बजे से रात्रि के नौ बजे तक का होता है। और वेरुल में जो ट्रस्ट के अंदर धर्मशाला में रुकेंगे, इसके लिए बुकिंग ऑनलाइन नहीं होती है, सिर्फ ऑफलाइन ही होता है। इसका आप अवश्य ख्याल रखें। अब आप रात्रि विश्राम कीजिए और सुबह सुबह की यात्रा हम शनि सिंगनापुर जी की करेंगे। तो ओम नमः शिवाय प्रभु जी। आइए अब सुबह शनि शिंगणापुर के लिए प्रस्थान करते हैं। शनि सिंगनापुर औरंगाबाद से पिचासी किलोमीटर के दूरी पर स्थित है, जिसे आप बस या टैक्सी से आसानी से पहुंच सकते हैं। दो से तीन घंटे का समय लगता है। आप वहां पहुंच जाइए। आप यदि औरंगाबाद से ही स्नान करके चल रहे हैं तो वहां स्नान करने की कोई ज़रूरत नहीं है, होटल लेने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। यदि आप फिर से फ्रेश होना चाहते हैं, आराम करना चाहते हैं कुछ देर, तो आप चाहें तो वहाँ ट्रस्ट का कमरा ले सकते हैं, जो कि सिर्फ तीन सौ रुपये में मिल जाता है। तो आप थोड़ा सा फ्रेश होके आप निकल लीजिए। यदि आप दर्शन पूर्व या दर्शन के बाद भोजन करना चाहते हैं तो यहाँ भोजन भी उपलब्ध होता है। यह भोजन ट्रस्ट के द्वारा एक व्यक्ति के लिए पचास रुपये का शुल्क चार्ज करती है। तो आप पचास रुपये का पर्ची कटाकर आप यहाँ पर लंच व डिनर कर सकते हैं। लंच का समय है सुबह दस बजे से दोपहर के तीन बजे तक और रात्रि डिनर का टाइम है छः बजे से लेकर नौ बजे संध्या तक, रात्रि तक। सो प्रभु जी, अब आपको ठहरने का और भोजन का हमने बता दिया। तो आइए अब शनि सिंगनापुर में दर्शन भी कर लेते हैं। शनि सिंगनापुर में दर्शन सुबह से शाम तक होता है।
मंदिर में जाने के लिए सर्वप्रथम चमड़े का सामान हमें बाहर ही रखना होता है। या तो आप गेस्ट हाउस में रखिए या आप जहाँ से प्रसाद लेंगे आप वहाँ पर रख सकते हैं। प्रसाद में लोहे से निर्मित घोड़े का नाल, सिद्ध यंत्र, काला धागा, काले कपड़े, सरसों का तेल, तिल का तेल इत्यादि होता है। इन सब चीज़ों को आप अपने साथ ले जाइए। यहाँ पूजा आपको खुद करना होता है। यहाँ किसी प्रकार के पंडित जी का कोई व्यवस्था नहीं होती है। अतः इन सब चीज़ों को ले जाइए और आप मुख्य द्वार से टच कर इन्हें आप रख लीजिए और अपने घर को ले जा सकते हैं। और आप यहाँ पर तेल, तिल का तेल या सरसों का तेल, यह आप एक डोंगी रूप बना हुआ है जिसमें डोंगी पर चढ़ाएंगे, यह शनि महाराज जी को अर्पित हो जाता है। ऐसा करके शनि महाराज जी का दर्शन करते हुए आप वापस आ जाएंगे। दर्शन पूर्णतः मुफ्त है। यदि आप शनि जी के विग्रह पे तेल अर्पित करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको 501 रुपये का पर्ची ट्रस्ट के द्वारा कटाना होगा। उसके बाद आप जाकर शनि जी के विग्रह पर आप तेल अभिषेक कर सकते हैं। तो प्रभु जी आपके दर्शन हो गए शनि महाराज की। प्रेम से बोलिए ओम शनै शनिश्चराय नमः। अब थोड़ी इस मंदिर का महात्म्य व इतिहास बताते हैं। मंदिर का महात्म्य है, 400 वर्षों से यह शनि जी का विग्रह खुले आसमान में स्थापित है, जो कि स्वयं भू कहा जाता है। न्याय के देवता शनिदेव जी आपके भक्ति से प्रसन्न होकर आपको अपार सुख देते हैं और जरा सा भी नाराज हो जाए तो आपके जीवन में बहुत कष्ट होता है। अतः प्रभु जी सच्चे मन से शनिदेव को पूजा कीजिए, यह बहुत प्रसन्न होते हैं, सभी के लिए फलदायी होता है। तो आप जरूर जाइए। यहाँ के आसपास क्षेत्रों में लोकल घूमने की तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, छोटा सा एक ग्रामीण एरिया है। हाँ, परंतु एक बड़ी ही अद्भुत और कहना चाहिए कि आज के ज़माने में भी ये चीज़ है, शनि सिंगनापुर मंदिर के परिसर से तीन किलोमीटर के दायरे में कहीं पर भी कोई गेट नहीं है। गेट दरवाजा है तो वहाँ ताला नहीं लगता है। कहते हैं वहाँ कोई चोरी नहीं होता है। कभी ऐसी गलती या अपराध कोई करता भी है तो उसे शनिदेव मृत्यु दंड देते हैं, वह जीवित नहीं बचता है। अतः उस इलाके में ये नगर का चार द्वार है, वहां पे उस नगर के अंदर कहीं भी ताला का इस्तेमाल नहीं होता है। सिर्फ जानवर और कुत्ते से बचने के लिए लोग दरवाजा टच कर देते हैं, अन्यथा ताला लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो यह बहुत ही अद्भुत चीज़ है आज के समय में भी। तो प्रभु जी आप लोग आइए और खुद से महसूस भी कीजिए, शनि महाराज जी का आशीर्वाद भी लीजिए। तो प्रभु जी या आपके दर्शन हो गए, अब आप वापस हो जाइए औरंगाबाद के लिए। तो आइए आपको बता देते हैं इस यात्रा में समय कितना लगेगा। प्रभु जी Ghrishneshwar mahadev, अजंता एलोरा एवं शनि सिंगनापुर घूमने के लिए दो से तीन दिन का समय उत्तम है। बाकी आपके घर से आने जाने का समय आप जोड़ लीजिएगा, तो यह दो से तीन दिन समय लगता है आपको। अब बात करते हैं खर्चे की, तो दो से तीन हजार रुपये का खर्चा घृष्णेश्वर महादेव एवं शनि सिंगनापुर के लिए एक सामान्य यात्री के लिए काफी है। बाकी औरंगाबाद से आने जाने का खर्चा आप इस खर्चे में खुद शामिल कर लीजिएगा। और जब आप शनि सिंगनापुर आते और जाते हैं,
रास्ते में आपको गन्ने का जूस मवेशियों के द्वारा निकालकर पिलाया जाएगा। यह भी एक नया होगा आपके यात्रा के लिए। आप इसे पीते हुए औरंगाबाद को वापस आइए। आप चाहें तो रात्रि गेस्ट हाउस या होटल में आराम करें, अन्यथा अपने अपने गंतव्य के लिए निकल सकते हैं। आप कृपया Shiva Yatra Darshan को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। आशा करते हैं आप सभी को हमारा ये जानकारी अच्छा लगा होगा। यदि कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमें आपका इंतजार रहेगा। ओम नमः शिवाय।